आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर की kachori. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और ये एक बंगाली रेसिपी है और बंगाली घर पे विंटर सीज़न पे ये kachori हर घर पे बनती ही है। और इस kachori के साथ ये आलू मटर की कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sabita Chakarbarty. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर की kachori की रेसिपी bengali स्टाइल। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, इसे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने एक कप मटर लिया है जिसे मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ऐड कर दिया है। और यहाँ पे मैं दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक भी ऐड कर दूँगी और इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसे दरदरा ही ग्राइंड करना है। उसके बाद एक पैन में ऑयल ऐड करेंगे टू टीस्पून। इसमें हम कलौंजी ऐड करेंगे वन टीस्पून और थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे। फिर हम मटर के पेस्ट को ऐड कर देंगे जिसे मैंने दरदरा पीस लिया था। इसे हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है। अब मैं यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दूँगी। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड कर दे रही हूँ और गरम मसाला ऐड कर देंगे और थोड़ी सी चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी ऑप्शनल है, लेकिन इसे डालने से बहुत ही अच्छा kachori में टेस्ट आएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए पैन छोड़ रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से भून चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और यहाँ पे मैं मैदा लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने kachori बनाने के लिए आधा किलो मैदा लिया है, 500 ग्राम। अब यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और वन टीस्पून चीनी ऐड करेंगे। चीनी टोटली ऑप्शनल है। और यहाँ पे मैं फोर टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयम को अच्छे से मिक्स करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डो लग चुका है। इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के बाद इसे मैंने अच्छे से इसे मसल लेंगे एक बार फिर से। तो डो हमारा देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट है। डो हमें हार्ड नहीं लगाना है और इसकी लोइयाँ बना लेंगे इस तरह से। लोई काटने के बाद इसमें इसे हाथों से अच्छे से बॉल्स का शेप दे देंगे और हाथों से थोड़ा सा प्रेस करते हुए इस तरह से फ्लैट कर लेंगे।
अब हमें उंगली की सहायता से इस तरह से हमें कटोरी के शेप देना है, इस तरह से। अब हम जो मटर के स्टफिंग बनाए थे उसे हम भर लेंगे इस तरह से और इसे इस तरह अंदर की तरफ दबाते हुए इसे इस तरह से बंद कर लेंगे। इस तरह से हम सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। तो सारी कचौड़ियाँ हमारी बन गई हैं। तो इसे हम थोड़ा सा हाथों से इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि ये फटे नहीं। अब हम थोड़ा सा ऑयल लगा के इस kachori को हम इस तरह से बेल लेंगे, पूड़ी का आकार का। हल्के हाथों से बेलना है। तो इस तरह से हमने बेल लिया है। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इस kachori को फ्राई कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी kachori कैसे फूल रही है। तो ये देखिए हमारी kachori फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारी कचौड़ियों को फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे कचौड़ियों को फ्राई कर लिया है। मटर की kachori को चलिए हम सर्व कर लेते हैं। तो इसके साथ मैंने आलू दम बनाया है, या फिर आप आलू मटर भी बोल सकते हैं आप इसे। तो इसे मैंने विदाउट प्याज लहसुन का बनाया है। अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी kachori कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और इस सब्ज़ी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे एक बार ट्राई करना तो बनता है।
आई होप फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज बनाती रहती हूँ। और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे फॉलो कर लें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Take care, bye bye.